क्या आप चाहते हैं अपना एक नया upi id बनाना, तो कैसे बनाया जाए? तो आज आप लोगों को हम बताने वाले हैं कि एक नया upi id कैसे बनाया जाता है और एकदम सिंपल तरीका है। वीडियो को मेरा बस अच्छे से देखिएगा और आप लोग एकदम आसानी से एक नया upi id बना सकते हैं और बना के जहां चाहे वहां यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ले चलते हैं आप लोगों के स्क्रीन पे और दिखाते हैं एक नया upi id आप कैसे बना सकते हैं। वीडियो को बस मेरा पूरा अच्छा से देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों सब्सक्राइब करने में याद रखिए कोई पैसा नहीं लगता है, तो अपने भाई को आगे ज़रूर से ज़रूर बढ़ाइए, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। इससे मुझे बहुत बड़ा मोटिवेट मिलता है, हिम्मत मिलता है, जोश मिलता है अच्छा अच्छा वीडियो बनाने का। और मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ पूरी ईमानदारी से, पूरी सच्चाई से बनाता हूँ और पूरा रिसर्च करने के बाद बनाता हूँ। ऐसा नहीं कि कोई भी वीडियो मेरा फेक होता है कि बता दिए कुछ और वो कुछ हो ही नहीं रहा है। आप मेरा वीडियो देख के यूज कीजिए, अगर नहीं होता है तो कमेंट में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, देखते हैं कैसे नहीं होता है। चलिए दोस्तों ले चलते हैं स्क्रीन पे और दिखाते हैं।
सबसे पहले दोस्तों आपको भीम एप्लीकेशन प्ले स्टोर में जाके टाइप करना होगा, भीम एप्लीकेशन, BHIM, भीम। जैसे आप भीम लिखिएगा प्ले स्टोर में जाके तो ऐसा वाला भीम एप्लीकेशन आपके पास आएगा। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मेरा इंस्टॉल किया हुआ है तो ओपन करते हैं और आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। जैसे ओपन कीजिएगा तो सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि आप किस लैंग्वेज में आप इसमें आप काम करना चाहते हैं, Hindi में, इंग्लिश में, जो भी। तो हम लोग इंग्लिश पे टाइप करते हैं। उसके बाद आपको पूछा जा रहा है कि आप कौन सा सिम सेलेक्ट करना चाहते हैं। आपके मोबाइल में जो लगा हुआ सिम है और बैंक में भी वही सिम होना चाहिए। तो चलिए ये हम लोग जियो का सिम पे सेलेक्ट किए और अब ये देख लीजिए, ये वेरीफाई करता है आपका बैंक अकाउंट से कि यही सिम बैंक में है कि नहीं है। तो ये सारा कुछ वेरीफाई करने के बाद आपको देख लीजिए तीनों टीके वेरीफाई जैसे हो जाता है तो यहाँ पे बोला जाता है आपको इंटर पासकोड। यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का पासकोड बना लेना है, कुछ भी आपको सिक्स डिजिट का पासकोड आपको बना लेना है। जब इसके आगे बताएंगे कि इसका आपको काम कब पड़ने वाला है। तो चलिए दोस्तों आप भी जल्दी से बना लीजिए और हम आपको टाइप करके दिखाते हैं। उसके बाद दोस्तों टाइप कर लिए होंगे आप लोग। उसके बाद जैसे टाइप करने के बाद ये जो सही वाला टिक देख रहे हैं, ये जो नीचे में सही वाला टिक है, इस पे आप सही पे क्लिक एक बार कर दें। जैसे आप क्लिक कीजिएगा उसके बाद आपको बोला जा रहा है यहाँ पे कि आप अपना बैंक अकाउंट, आपका जो बैंक अकाउंट है जहाँ जिस भी बैंक का, आप उसको उसको सेलेक्ट करना है। आप सेलेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, स्क्रॉल कर करके नीचे आके देख सकते हैं, खोज सकते हैं अपना बैंक को, और नहीं तो यहाँ सर्च भी लिखा हुआ है, सर्च में बैंक का नाम लिखिएगा ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो सर्च में जैसे लिखेंगे वहाँ वहाँ भी आ जाएगा, और नहीं तो ऐसे इंस्टॉल कर करके अपना बैंक का नाम आप अपना जो आपका बैंक है वो आप यहाँ पे टाइप कर लीजिएगा। जैसे हम मेरा बैंक सेंट्रल बैंक का है तो सेंट्रल बैंक पे एक बार क्लिक कर देते हैं। जैसे एक बार सेंट्रल बैंक पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये सेंट्रल बैंक का मेरा आ चुका है। उसके बाद इस पे एक बार फिर से क्लिक कर देना है ये बैंक वाला पे, फिर से इस पे जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लेगा, ये सारा कुछ ले रहा है। ये देखिए पेज पे जैसे क्लिक करते हैं तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये एक upi id बनकर तैयार हो चुका है। ये upi id बनकर तैयार हो चुका है। इससे अब आप आगे का काम कर सकते हैं। तो आगे का काम क्या है आप देख सकते हैं, सारा कुछ यहाँ से क्या-क्या आप कर सकते हैं। तो ये मेरा upi id बनकर तैयार हो गया। आप एक नया upi id कैसे बना सकते हैं ये चीज़ आपको आज बता चुके हैं।
दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता है, लगता है कि आपको कि हम ईमानदारी से आप लोगों को बताते हैं, मेरे बात में कुछ भी सच्चाई है, तो एक लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मुझे सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आपका एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत बड़ा हौसला मिलता है अच्छा अच्छा वीडियो बनाने का, अच्छे अच्छे ढंग से आपके सामने आने का, अच्छा अच्छा चीज़ बताने का, बस यही है। और आप लोगों से जुड़ के मुझे बहुत खुशी मिलता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ नेक्स्ट डे में। वंदे मातरम, जय हिंद।